दोस्तों बहुत ही स्वागत है आपका, फिर से एक बार मैं हाजिर हूँ आपके साथ एक न्यूज़ आर्टिकल लेके The Hindu से, और मैं करने वाला हूँ इस आर्टिकल को हिंदी में ट्रांसलेट। और दोस्तों ट्रांसलेशन के अलावा यहाँ पर जो इसका ग्रामर पार्ट है या जो भी वर्ड मीनिंग है हम उसे भी डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए इसको हम शुरू करते हैं और सबसे पहले हम इस आर्टिकल की हेडलाइन देख लेते हैं कि इसका क्या मतलब है। Modi among those who think they know more than more than God, Rahul says at event in US. और क्या मतलब हुआ इसका? मोदी अमंग दोज, मोदी उनमें से हैं, हु थिंक जो सोचते हैं, they know more than God जो सोचते हैं कि वो भगवान से अधिक जानते हैं। राहुल सेज, राहुल ने कहा, एट इवेंट एक कार्यक्रम में, इन यूएस, यूएस में। तो दोस्तों ये इस आर्टिकल की हेडलाइन थी। अब मैं इस आर्टिकल को पढ़ना शुरू करता हूं और आप इसे ध्यान से सुनें और जो भी वर्ड मीनिंग आपको लगे ज़रूरी है आप उसे आ, साथ के साथ नोट भी करते रहें। चलिए इसको शुरू करते हैं। Targeting Prime Minister Narendra Modi and the BJP at a diaspora event in the United States. क्या मतलब हुआ? टारगेट करने का मतलब होता है किसी पर निशाना साधना। तो क्या मतलब हुआ यहाँ पर? Targeting Prime Minister Narendra Modi, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधते हुए, एंड द बीजेपी और बीजेपी पर, एट अ डायस्पोरा इवेंट। देखिए डायस्पोरा का मतलब, डायस्पोरा का मतलब होता है प्रवासी, एक प्रवासी कार्यक्रम में, कहां पर? In the United States, United States में। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी, कांग्रेस के नेता राहुल गांधी सैड, कांग्रेस के नेता राहुल गांधी ने कहा दैट कि Mister Modi is a specimen. Specimen का मतलब होता है नमूना। तो क्या मतलब हुआ? Mister Modi is a, Mister Modi जो है वो क्या है? मोदी इज अ स्पेसिमेन, वो एक नमूना है, ऑफ अ ग्रुप एक समूह के, ऑफ पीपल लोगों के, हु थिंक जो सोचते हैं, they know more than God जो सोचते हैं वह जानते हैं, they know more than God जो भगवान से अधिक जानते हैं। आगे देखिए, मिस्टर गांधी इंटरेक्टिंग, इंटरेक्ट करने का मतलब होता है बातचीत करना, वार्तालाप करना किसी से। Mister Gandhi interacting with members of the Indian community, जो मिस्टर गांधी थे इंटरेक्टिंग मतलब वार्तालाप, बातचीत करते हुए, वार्तालाप करते हुए किससे? With members of the Indian community, भारतीय समुदाय के मेंबर्स के साथ, members of the Indian community मतलब कि भारतीय समुदाय, समय, समय, भारतीय समुदाय के सदस्यों से, कहाँ पर? एट अ मोहब्बत की दुकान।
कहाँ पर? एट ए मोहब्बत की दुकान, शॉप्स ऑफ लव इवेंट, एक कार्यक्रम का नाम है event in Santa Clara, Santa Clara में कैलिफोर्निया, ऑन ट्यूसडे, मंगलवार को। क्लेम्ड, देखिए ये क्लेम का मतलब होता है दावा करना, और ये सेकंड फॉर्म है क्लेम्ड, दावा किया दैट की the aggression that Muslims now face. Aggression एक नाउन है जिसका मतलब होता है आक्रोश। तो क्या मतलब हुआ? अग्रेशन का मतलब आक्रोश या फिर गुस्सा। दैट की द अग्रेशन, जो आक्रोश है, दैट मुस्लिम्स नाउ फेस, जो मुस्लिम्स जो है वो फेस करते हैं, मतलब कि, अ, उस चीज़ का सामना करते हैं इन इंडिया, अ, भारत में, was once faced by the Dalits in the 1980s। वो जो है वो फेस किया जाता था, झेला जाता था किसके द्वारा? बाय द दलित्स, दलित्स के द्वारा इन द 1980s, 1980 के, अ, के दौरान, इन, इन, इन द 1980s। आगे देखिए, ही सैड, उन्होंने कहा, India was not a fair place. Fair का मतलब होता है उचित, place for Dalits. He said, उन्होंने कहा, India was not a fair place, Bharat जो एक वो उचित स्थान नहीं था, फॉर दलित, दलित्स के लिए, ट्राइबल्स मतलब आदिवासी, माइनॉरिटीज मतलब अल्पसंख्यक, एंड द पुअर और गरीबों के लिए, एंड और दैट वॉज समथिंग, और वो कुछ था, that the Congress party was trying to change, और वो जो और क्या था, दैट वाज समथिंग वो था, दैट वाज कांग्रेस, जो कि Congress party was trying to change, उसे बदलने की कोशिश कर रही थी। आगे देखिए, he is on a 6 day tour, he is on a 6 day tour, वो एक 6 दिन के टूर पर हैं, यात्रा पर हैं, ऑफ द यूएस, यूएस की, वेयर जहां he is scheduled, uh, to participate, जहां वो शेड्यूल्ड हैं मतलब अनुसूचित हैं किस चीज़ के लिए, टू पार्टिसिपेट भाग लेने के लिए, इन डिफरेंट इवेंट्स अलग अलग कार्यक्रमों में, इंक्लूडिंग मतलब मिलाकर, speaking at Stanford University, speaking मतलब, अ, एक, अ, स्पीक करने के लिए मतलब बोलने, इंक्लूडिंग मतलब मिलाकर, speaking at a Stanford University मतलब स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में बोलने के लिए, addressing the National Press Club और संबोधन करने के लिए the National Press Club at Washington, Washington, अ, में, a closed door session, closed door, close door session का मतलब हुआ एक बंद दरवाजे का सत्र, एट अ थिंक टैंक, एक थिंक टैंक में, एंड इंटरेक्ट और बातचीत विद इंटेलेक्चुअल्स बुद्धिजीवियों के साथ, एकेडमिक शैक्षणिक के साथ, and law makers, law makers मतलब कानून बनाने वालों के साथ, अमंग अदर्स और अन्य। आगे देखिए, the world is too big, टू क्या मतलब हुआ? The world is too big, जो विश्व है वो बहुत बड़ा है, काफ़ी बड़ा है, एंड कॉम्प्लिकेटेड और जटिल है, फॉर एनी पर्सन किसी भी व्यक्ति के लिए, टू नो किसी भी जानने के लिए, एवरीथिंग सब कुछ। That is the disease, disease का मतलब होता है बीमारी, दैट इज ये बीमारी है, that is the disease. There is a group of people कि लोगों का एक समूह है, इन इंडिया भारत में, who are absolutely convinced. Absolutely convinced का मतलब होता है पूरी तरह से आश्वस्त होना। हु आर एब्सोल्युटली कन्विंस्ड जो पूरी तरह से आश्वस्त हैं, दैट uh, आश्वस्त हैं, दे नो एवरीथिंग वह सब जानते हैं। दे थिंक वह सोचते हैं, they know even more than God वह सोचते हैं कि वो भगवान से भी अधिक जानते हैं, even more than God. Can sit with God भगवान के साथ बैठ सकते हैं, एंड एक्सप्लेन टू हिम और उसे एक्सप्लेन कर सकते हैं, समझा सकते हैं, व्हाट्स गोइंग ऑन कि क्या चल रहा है। एंड ऑफ कोर्स और वास्तव में, our prime minister is one such specimen और जो हमारे जो प्रधानमंत्री हैं इज वन सच स्पेसिमन वो, वो इस तरह के एक नमूने हैं। He said उन्होंने कहा। तो दोस्तों बड़ा आर्टिकल है, इसको हम यहीं तक रखते हैं और मैं कोशिश करूँगा इसको अगली क्लास में कवर करने की। और यहाँ तक सुनने के लिए थैंक यू सो मच। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। सुनने के लिए thank you so much. Have a nice day and bye.